दोस्तों, Karnataka स्टेट के रजिस्टर्ड कैंडिडेट की eligible लिस्ट और not eligible list आ चुकी है। तो जिन स्टूडेंट ने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिया है और उनके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो गए हैं, वो eligible लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। और जिन स्टूडेंट के डॉक्यूमेंट्स में कुछ कमियां रह गई हैं, वो not eligible list में उनको दिखाया गया है, तो उनको भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। अभी Karnataka द्वारा फिर से टाइम दिया जाएगा डॉक्यूमेंट्स अपलोड के लिए। डॉक्यूमेंट्स अपलोड का टाइम देने के बाद में जो कैंडिडेट की डॉक्यूमेंट्स में कमियां हैं वो पूरी करने के बाद एक फाइनल वेरीफाइड लिस्ट जारी कर दी जाएगी और उस लिस्ट के बाद में आपको चॉइस फिल करना है। तो चॉइस फिल आपने ध्यान से करना है। उसमें जो कॉलेजें हैं उनकी फीस इस बार 25% इंक्रीज की है और चार कॉलेज ऐसे हैं जिनकी फीस काफी ज्यादा हाई है। तो जो जिन कॉलेजों की फीस इंक्रीज हुई है उनकी फीस नौ लाख चौरानवे हजार चार सौ छह रुपए है। तो आपने चॉइस फिल करते समय ये ध्यान रखना है कि हाई फीस की कॉलेज फिल ना करें आप। इसके बाद में आपने जैसे ही आप चॉइस फिल कर देंगे उसके बाद में मॉक अलॉटमेंट होगा, यानी कि मॉक अलॉटमेंट का मतलब है कि आपको पहले ये इंडिकेट किया जाएगा कि आपको ये सीट मिल सकती है आपकी चॉइस के मुताबिक। उसके बाद मॉक अलॉटमेंट के बाद आप चॉइस को ऊपर नीचे कर सकते हैं या डिलीट भी कर सकते हैं उसको देखते हुए, और उसके बाद में फाइनल अलॉटमेंट होगा। फर्स्ट अलॉटमेंट हो जाएगा, जैसे ही फाइनल अलॉटमेंट हो जाएगा तो उसमें आपको चॉइस इंटर करनी होंगी। इसमें चार चॉइसें होती हैं, वो आपको अलॉटमेंट के बाद में अवश्य ही करनी है। जिन स्टूडेंट को सीट अलॉट नहीं होगी उनको ये चॉइस इंटर करने की आवश्यकता नहीं है, वो सेकंड राउंड में वैसे ही पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अभी जिन कैंडिडेट को सीट अलॉट हो गई है उनके लिए यहाँ चार चॉइस अवेलेबल होंगे। फर्स्ट चॉइस में ये होगा कि जो आपको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हुई है उससे आप संतुष्ट है, इसके बाद में आप फर्दर सीट अलॉट नहीं करवाना चाहते सेकंड राउंड में या मॉपअप राउंड में, आप यहीं counselling खत्म करना चाहते हैं, यानी कि जो सीट मिली है उस पर ही एडमिशन लेना चाहते हैं, फर्दर अपग्रेड नहीं करना चाहते। तो इस कंडीशन में आपको चॉइस वन देना है। ये ऐसे कैंडिडेट के लिए है चॉइस, मैं समझता हूं उनको देना चाहिए जिनको सेंट जॉन मिल गई है या रमैया मिल गई है, वो यही लेना चाहते हैं, उसके बाद फर्दर अपग्रेड नहीं करना चाहते, तो वो ये चॉइस वन फिल करे तो बेटर रहेगा। चॉइस वन ऑप्शन फिल करने के बाद आपको ऑनलाइन फीस डिपॉजिट करनी होगी। आप नियरेस्ट बैंक में जाके जो कॉलेज की फीस है नौ लाख चौरानवे हजार चार सौ छह रुपए आपको उस बैंक में पेड करने होंगे और वहां से रिसिप्ट लेनी होगी। उसके बाद में Karnataka वेबसाइट पर दिए गए टाइम के अनुसार आपको केईए के ऑफिस बेंगलोर जाना होगा, वहां ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने होंगे। वो फीस की रिसिप्ट आपको दिखानी होगी वहां पर। उसके बाद में जब आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर दोगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, आपको एक वहां से रिसिप्ट मिल जाएगी। उस रिसिप्ट मिलने के टू आवर्स बाद में आपका अलॉटमेंट लेटर जारी हो जाएगा, जो आपको केईए की वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना है। वो अलॉटमेंट लेटर लेकर के आपको कॉलेज में रिपोर्ट करनी है। कॉलेज में पूरी एडमिशन फॉर्मेलिटीज पूरी करने के बाद आपको वहां एडमिशन ले लेना है और एडमिशन कंप्लीट हो जाने के बाद आपको केईए की वेबसाइट पर लॉगिन करना है, वहां पर मांगी गई डिटेल्स पूरी भरनी है। उसके बाद आपका केईए से संपर्क टूट जाएगा और आपके जो आपको अलॉटेड कॉलेज अलॉट हुई है उसमें आप एमबीबीएस कर सकते हैं। फर्दर आप किसी भी राउंड में आगे पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ये चॉइस वन की कंडीशन है। उसके बाद में चॉइस टू की कंडीशन ये है कि आपको सीट मिली है जो फर्स्ट राउंड में, वो सीट को आप ज्वाइन करना चाहते हैं और फर्दर आप अपग्रेड करना चाहते हैं, यानी कि जो मिली है सीट फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में आप उसको अपग्रेड कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में आपको फीस डिपॉजिट करनी होगी और उसके बाद सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना होगा। आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही आपका अलॉटमेंट हो जाएगा उसके बाद आप नियरेस्ट बैंक में जाके फीस डिपॉजिट कर देंगे और फिर आपको सेकंड राउंड तक वेट करना होगा। मैं आपको यहां बता दूं कि इस कंडीशन में जो आपने चॉइस भरी है और उन चॉइसों में आपको जो कॉलेज अलॉट हुई है उसके ऊपर वाले कॉलेज ही आपको सेकंड राउंड में शो होंगे, यानी कि हायर ऑप्शन ही आप भर सकते हैं, उसको डिलीट कर सकते हैं, उसको अल्टर कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं उन चॉइसों को। तो ये चॉइस टू कंडीशन है और चॉइस टू कंडीशन फिल करने के बाद आप राउंड टू के लिए Eligible हैं। इसके बाद में चॉइस थ्री में ये ऑप्शन है कि आपको सीट जो मिली है, जो सीट आपको अलॉट हुई है, उस सीट से आप सर्टिफाई नहीं है तो आप उस समय ये ऑप्शन थ्री दे सकते हैं। उसमें आप सेकंड राउंड के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं और सेकंड राउंड में जो आपको कॉलेज फर्स्ट राउंड में अलॉट हुई है उसको छोड़ के बाकी चॉइस आपके लिए अवेलेबल रहेंगी, आप उनको अल्टर कर सकते हैं वहां पर। लेकिन जो आपको कॉलेज फर्स्ट राउंड में अलॉट हुई है वो कॉलेज को आप नहीं चूज कर सकते, वो कॉलेज आपके लिए कैंसिल हो जाएगी उसमें। इसके बाद में चॉइस थ्री का मैंने बता दिया है। चॉइस फोर में वो ऑप्शन है कि आप आगे पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते, आपको सीट मिल गई है, इस सीट से आप संतुष्ट हैं, इस सीट को छोड़ना चाहते हैं, तो आप उसमें फर्दर पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, आप counselling से यहीं बाहर हो जाएंगे। तो आपको ये चार चॉइस देनी ही होंगी।
अगर ये आप चारों चॉइस नहीं देते हैं तो आप फर्दर राउंड के लिए पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, यानी सेकंड राउंड और मोपअप राउंड में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। आपको चॉइस ये यहीं देनी होगी। उसके बाद में सेकंड राउंड की हम बात करते हैं तो सेकंड राउंड के लिए Eligible ये दो ही चॉइस वाले कैंडिडेट हैं। चॉइस टू जिन्होंने फिल किया है वो Eligible हैं और चॉइस थ्री जिन्होंने फिल किया है वो कैंडिडेट, ये दोनों कैंडिडेट सेकंड राउंड में Eligible हैं। मैं आपको यहां बता दूं कि Karnataka अपना सेकंड राउंड ओपन इस बार करने की संभावना नहीं है। 2019 में इसने सेकंड राउंड ओपन नहीं किया था, 2018 में जरूर सेकंड राउंड ओपन किया था, लेकिन अभी सेकंड राउंड ओपन होने के चांसेस नहीं है क्योंकि टाइम अभी कम बचा हुआ है। इसलिए जो भी आपको चॉइस ही डालनी है वो आप चॉइस फिलिंग करेंगे, फर्स्ट राउंड में ही कर देंगे। और सेकंड राउंड के लिए जो मैंने आपको ऑप्शन बताए इन चारों में से कोई ऑप्शन आपको एक चुनना होगा। इसके बाद में सेकंड राउंड में चॉइस टू और चॉइस थ्री वाले कैंडिडेट ही Eligible होंगे। तो जिन कैंडिडेट ने चॉइस टू भरी है वो अपने अपग्रेड का ऑप्शन भर दे। आ, मैं आपको अपग्रेड के ऑप्शन में ये कंडीशन बता देता हूं कि अपग्रेड आप उसी कंडीशन में कर सकते हैं जैसे आपको हायर कंडीशन की कॉलेज में अपग्रेड कर सकते हैं। अगर उनमें आपका अपग्रेड हुआ तो ठीक है, अगर नहीं हुआ तो जो आपने फर्स्ट राउंड में सीट ली थी वो सीट आपकी एज it is रहेगी और उस सीट पर आपको एडमिशन लेना होगा। अब इन दोनों चॉइस वाले कैंडिडेट, जैसे मान लो जिसी को जिसको सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो गई है और जिसने फर्स्ट राउंड में भी फीस जमा करवा दी है, इन दोनों प्रकार के कैंडिडेट को फीस नियरेस्ट बैंक में डिपॉजिट करनी होगी। चॉइस टू वाले तो पहले ही कर चुके हैं, लेकिन जो अभी सेकंड राउंड में सीट अलॉट हुई है उनको नियरेस्ट बैंक में चालान के थ्रू ये फीस डिपॉजिट करनी होगी और फिर आपको केईए ऑफिस जाके वहां ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने होंगे। चॉइस टू को भी वहां जाना पड़ेगा और चॉइस जिनको नई सीट मिली है उनको भी वहां जाना होगा। केईए ऑफिस में जाके वहां ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने होंगे और उसके बाद में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने के बाद आपका अलॉटमेंट लेटर जारी होगा। फिर अलॉटेड कॉलेज में जाके वहां पूरी एडमिशन फॉर्मेलिटीज पूरी करने के बाद आप फिर केईए की वेबसाइट पर लॉगिन करके फिर केईए द्वारा मांगी गई डिटेल आप फिल करेंगे और फिर केईए की counselling से आपका संपर्क टूट जाएगा, यानी कि आप वहां कॉलेज लेके आप एमबीबीएस कर सकते हैं उसके बाद में। तो ये कंडीशन हो गई सेकंड राउंड की। अब बात करते हैं हम मॉपअप राउंड की। तो मॉपअप राउंड में जिन कैंडिडेट को फर्स्ट और सेकंड राउंड में कॉलेज अलॉट हो गई है उनको फिर मॉपअप राउंड के लिए वो कैंडिडेट Eligible नहीं है और वो कैंडिडेट भी Eligible नहीं है जिन्होंने चॉइस वन और चॉइस फोर भरा था, वो कैंडिडेट भी Eligible नहीं है इसमें मॉपअप राउंड में। मॉपअप राउंड में दोबारा से रजिस्ट्रेशन होता है। जो फर्स्ट और सेकंड राउंड में आपकी चॉइसें आपने फिल की हैं उससे कोई लेना देना नहीं होता है। मॉपअप राउंड में दोबारा से चॉइस फिल होती है। इसमें आपको डीडी लेके जानी होगी कि ये द्वारा एक फिक्स अमाउंट किया जाएगा डीडी के लिए, वो डीडी आपको बनवा के लेके जानी होगी मॉपअप राउंड के लिए। अगर आपको मॉपअप राउंड में सीट अलॉट होती है तो वहां आपको वो डीडी डिपॉजिट करनी होगी, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने होंगे। ये सारा जो ऑफलाइन होता है ये बेंगलोर के ये ऑफिस में होता है मॉपअप राउंड के लिए। अब मैं आपको बता दूं कि जो Karnataka की सीट होल्ड करना चाहते हैं, जो कैंडिडेट मॉपअप राउंड तक वेट करना चाहते हैं, तो फर्स्ट और सेकंड राउंड में आप ऐसी कॉलेज भर सकते हैं जो आपको फर्स्ट और सेकंड में अलॉट ना हो। तो इस प्रकार से आप Karnataka की जो counselling है उसके लिए प्लान कर सकते हैं और उसमें एडमिशन ले सकते हैं। बाकी एडमिशन फॉर्मेलिटीज और धीरे धीरे अपडेट होगी, चेंज होगी, तो मैं आपको बता दूंगा क्या क्या चेंज हुआ है, क्या चेंज नहीं हुआ है। तो दोस्तों फिर नए वीडियो में फिर आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद।